तो कुछ इस तरीके से आपको जो सारी नोट्स है उन्हें रख देना है। हेलो एवरीवन, आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं कि आप कैसे बैंक Of India के atm machine से पैसे डिपॉजिट करवा सकते हो, यानी कि पैसों को जमा करवा सकते हो। तो अगर आपको भी जानना है कि आप कैसे bank of india के atm machine से पैसे जमा करवाओगे, तो चलिए आज के इस कमाल के वीडियो को स्टार्ट करते हैं। सो गाइस देखो, अगर आपको भी जानना है कि आप कैसे bank of india के atm machine से पैसे जमा करवाओगे तो बहुत ही सिंपल है। इसके लिए आपको क्या करना है, देखो सबसे पहले तो आपको आपका जो atm कार्ड है उसे लेकर के आ जाना है bank of india के atm में। अब आपको यहाँ पर ये कुछ इस तरीके की जगह मिलेगी जहाँ पर आपको सबसे पहले तो आपका जो atm कार्ड है उसे डाल देना है उस तरीके से जिससे कि आपकी जो चिप है वो अंदर की तरफ होनी चाहिए। तो अब आपको यहाँ पर दिखाई देगा please wait your transaction is being process. तो अभी आपको कुछ देर वेट करना है और उसके बाद में आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई देगा। तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको यहाँ पर दिखाई देगा प्लीज़ सिलेक्ट द लैंग्वेज. तो अभी आपको लैंग्वेज सिलेक्ट करना है। तो अभी आप जो बटन है उसे भी दबा सकते हो और स्क्रीन पर भी क्लिक कर सकते हो। तो अभी हमने इंग्लिश पे क्लिक कर दिया है। अभी आपको और दो ऑप्शन दिखाई दे रहे होंगे, एंटर पिन और ग्रीन पिन। तो आपको एंटर पिन वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो अभी ये जो ऊपर की तरफ वाला ऑप्शन है ना, हम उस पर क्लिक भी कर सकते हैं और बटन को भी दबा सकते हैं। इस बार हम बटन पे दबाएंगे, तो अगर आप बटन दबाओगे तो भी ये क्लिक हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा प्लीज़ एंटर पिन। तो इसका मतलब क्या है कि अभी आपको आपका जो atm का पिन है वो यहाँ पर एंटर कर देना है, जो कि होगा 4 डिजिट का। तो अभी मैं फटाफट से हमारा जो atm पिन है उसे एंटर कर देता हूँ। तो अब जैसे आप atm पिन को एंटर कर दोगे ना, तो अभी आपको यहाँ पर कुछ इस तरीके का इंटरफेस दिखाई दे रहा होगा, प्लीज़ सिलेक्ट द ऑप्शन. तो अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, ऑप्शन सिलेक्ट करना है कि अभी आपको क्या करना है। तो अभी हमें क्या करना है, अभी हमें पैसों को डिपॉजिट करवाना है। तो इसीलिए हमें जो डिपॉजिट वाला ऑप्शन है ना लेफ्ट साइड में, हम उस पर क्लिक कर देंगे। तो ये आप देख सकते हो थर्ड वाला ऑप्शन है डिपॉजिट, हम बस इस पर क्लिक कर देंगे। और जैसे आप क्लिक कर दोगे डिपॉजिट वाले ऑप्शन पे, और अगेन आप यहाँ पर बटन पे भी क्लिक कर सकते हो और स्क्रीन पे भी क्लिक कर सकते हो। तो अभी हम बटन पे क्लिक कर देंगे तो ये डिपॉजिट पे क्लिक हो जाएगा। अब आपको यहाँ पर क्या करना है, इंस्ट्रक्शन दिए हुए इन सभी इंस्ट्रक्शन को पढ़ लेना है। और आपको यहाँ पर क्या करना है, नीचे की तरफ जो कंटिन्यू वाला ऑप्शन है ना राइट साइड में, आपको उस पर क्लिक कर देना है। इसमें बस यही लिखा है कि कौन कौन सी नोट चलेगी और कैसे डालना है और वो सब कुछ, और मैक्सिमम 200 नोट आप डाल सकते हो। तो आपको यहाँ पर कंटिन्यू वाला जो ऑप्शन है ना, ये वाला, इस पर क्लिक कर देना है। जैसे आप क्लिक करोगे कंटिन्यू वाले ऑप्शन पे, तो अभी आपको यहाँ पर दिखाई देगा your transaction is being process. अब आपको यहाँ पर क्या करना है, अभी आपको आपका नेम दिखाई देगा। अगर ये नेम करेक्ट होगा तो आपको क्या करना है, कंफर्म वाले ऑप्शन पर क्लिक कर देना है। तो अभी हम कंफर्म पे क्लिक कर देते हैं। जैसे आप इस पर क्लिक कर दोगे तो अभी आप देख सकते हो इंसर्ट कैश।
और अभी ये जो कैश डालने का है ना, ये खुल चुका है। अभी आपको यहाँ पर क्या करना है, आप जितने भी नोट्स लाए होगे उन सभी नोट्स को आपको यहाँ पर रख देना है। तो कुछ इस तरीके से आपको जो सारी नोट्स है उन्हें रख देना है और जैसे आप नोट्स रख दोगे तो ये ऑटोमेटिकली बंद भी हो जाएगा, ये देख सकते हो आप। और जैसे ये बंद होता है तो आपको स्क्रीन पर कुछ ऐसा ऑप्शन दिखाई देगा, प्रोसेसिंग प्लीज़ वेट, और मशीन में से जो कैश काउंटिंग की आवाज़ होती है वो कुछ इस तरीके से आवाज़ आएगी आपको। तो अभी आपको यहाँ पर जो है ना थोड़ी देर वेट करना होगा और जैसे आप वेट करते हो तो उसके बाद में आपको डिटेल में दिखाई देगा कि कितनी नोट्स आप लाए हो, कितने रुपीज़ हो चुके हैं और वो सारी डिटेल्स आपको दिखाई देगी। तो अभी आप यहाँ पर देख सकते हो, आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा है कि आप सौ की कितनी नोट लाए हो, पाँच सौ की कितनी नोट लाए हो और आपके पास कितने पैसे हैं। अब देख सकते हो पाँच सौ की जो है मेरे पास सात नोट थी तो वो साढ़े तीन हज़ार हो चुके हैं और सौ की एक नोट थी तो थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड। अब अगर आपको डिपॉजिट करना होगा तो डिपॉजिट वाले ऑप्शन पर क्लिक करना है, लेकिन अगर आपको और कैश को ऐड करना है तो आप ऐड कैश पे भी क्लिक कर सकते हो, इससे आप और भी पैसों को ऐड कर सकते हो। तो अभी आप देख सकते हो प्लीज़ वेट का ऑप्शन हमें दिखाई दे रहा है, तो अभी आपको अगेन थोड़ी देर वेट करना होगा। अभी आपको यहाँ पर दिखाई दे रहा होगा ट्रांजैक्शन कंफर्मेशन, इसका मतलब है कि अभी हमारा जो ट्रांजैक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है और अभी आपको डिटेल दिखाई दे रही होगी कि थ्री थाउजेंड सिक्स हंड्रेड रुपीज़ हमारे जो अकाउंट है उसमें डिपॉजिट हो चुके हैं। अभी आपको यहाँ पर जो रिसिप्ट है आपकी वो रिसिप्ट को निकाल देना है। जैसे आप रिसिप्ट को निकालोगे तो उसके बाद में आपको आपका जो atm कार्ड है उसे भी निकाल देना है। और जैसे आप atm कार्ड को निकालोगे तो अभी आपको यहाँ पर मशीन में अगेन welcome दिखाई दे रहा होगा। इसका मतलब है कि अभी हमारा जो ट्रांजैक्शन है वो कंप्लीट हो चुका है। अगर आपको ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगा हो तो वीडियो को लाइक कर देना, चैनल को सब्सक्राइब कर देना। वीडियो देखने के लिए आपका धन्यवाद। Thank you so much.